लोगों ने बताया कि वक्त बदल जाता है लेकिन वक्त ने बताया कि लोग बदल जाते हैं। कुछ ऐसी ही है जिन्दकी कहना जहां लोग आक्चली बदल जाते हैं। लेकर हम जानते हैं आपको कि कोई भी सिचुएशन आ जाए, आप बिलकुल नहीं बतलेंगे, है ना? स्ट्रापलेस के सीजिल साथ ने भाना साथिया सीजन टू में गहना कारतिक को घर ले आई है, असल में मौका है श्रेया के बोधे का, और ऐसे में गहना ने दिया है उसे ये खूबसूरत सुप्राइज, क्योंकि श्रेया कारतिक से काफी प्यार करती है, और अपने जन दिन के मौके पर अपने बेटे को अपने पास पाकर, वो काफी खुश है, ऐसे में फिर एक बार देखने को मिलती है, सिखंदर और गहना के भीज़गी टशन बाजी एक है ना, वो मेरे बेटे को मुट से तो बोही कर सती, समझी? और अगर ऐसा है ना, तो अब मैं पने बेटी की कस्टोडी कोर्ट से लुआ है बच्चे को कोट से लुआ है, प्यार से जिला जाता है, इमान दादी और नमरता से और थोड़ी सिंसेरे ले रखो गया है, तो वो तुम्हारे पास हमेशा के लिए जाता है और तुम्हें तो बूशू नचले इस लगता है, कि वो अब इस घर में आपकी मज़रों के सामने रहे और उल्टा आपको थांगी बोलना चाहिए वैसे ही बहुत सारे एपिसोड में आपने मुझे देखा होगा कि मैं कार्तिक कार्तिक, बहुत कार्तिक को मेस्ट करती रहती थी और बहुत सारे एपिसोड में ऐसा हुआ है कि मैंने कार्तिक की वज़े से बहुत बार डार्ट सुनी है, मार खाई है और बहुत सारी चीजे जो हुई है मेरे साथ में तो ऐसा हुआ है कि मतलब अभी कार्तिक वापस आ गया है गहना उसको वापस लेकर के आ गई है मेरी लाइफ में तो अभी ऐसा चल रहा है कि कार्तिक मेरा बहुदे है और कार्तिक की एंट्री वही है वैसे इसी के साथ सीरियल में हो गई है सुहानी की बहन की एंट्री जो कहानी में लाएगी धेर सारे ट्विस्ट्स जो चीजे सुहानी को अकेली पढ रही थी चीजे हो रही थी तो उसके लिए लॉग वेटे वेट कियो कि हम लोग तो बहुत एपसोर से का वेट कर रहे थे मगर कहानिया कुछ इदर उदर जाती रही इसलिए मगर अभी आ गई है तो आम शूर देर वी चार चान इना शो और रही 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 है क्योंकि मैं छोटी बहन बन किया है स्मानी जी की और शकुंतला शकुनी मेरा नाम है शो में बहुत इंट्रस्टिंग होने वाल इनके रक्षे कदम पे चलने वाली हूं और गहना की लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम सभी और क्रेट होने वाली है क्योंकि बहुत जादा अतहल का होने माला है अब मैं आई हूं तो कुछ नो कुछ तो अलग होगा तो आप लोग देखेगा और बताएगा जरूर आग तो काफी चौसर खेलें की है तो शुहौ टाड़ा कोंसी थी जब बात जिन्दीग के चौसर खेलने की हो तो अब बाद जिन्दीग के चौसर खेलने के तो छुआ नहीं सकता है सु हॉ यह दोनों का निक नेम है और स्क्रीन पे ही नहीं ओफ-स्क्रीन भी हम लोगों की कैने से बहुत अची है मुझे चोटी बहन मानते हूं चोटी बहन की ज़सा गाइड भी करती है मुझे समझाती है सीन्स के लिए भी हल्प करती है हम जादा